भाषा, फर्टिलाइज़र देने की परिभाषा जो सिस्टम से जुड़ता है, हमसे जुड़ते हैं, उनका हम एक तो सॉइल टेस्ट करते हैं, दूसरा उस सॉइल टेस्ट के आधार पर हम तीन सौ पैंसठ दिन का उनका शेड्यूल देते हैं खाद का, कि कौन से दिन कितनी मात्रा में क्या डालना है। आपके पास भी पीडीएफ आया होगा ना, तो पूरा एक फॉर्मेट हम बना कर देते हैं जिसको हम बोलते हैं बैलेंस फर्टिगेशन सॉफ्टवेयर। ये सॉफ्टवेयर बेस एक प्रणाली है जो आपके खेत की डिटेल्स हम पूछ करके उसमें डालेंगे। मिट्टी कैसी है, पानी कहाँ का उपयोग कर रहे हैं, मिट्टी की सॉइल टेस्ट रिपोर्ट चाहिए, पानी की टेस्ट रिपोर्ट चाहिए। अगर आप यहाँ करा लो तो ठीक है, वरना सैंपल हमको भेजोगे तो हम भी कर लेंगे। तो पीएच, टीडीएस, ईसी क्या है, पिछले साल क्या लगाया, अभी कौन सी फसल लग रही है, ये सब कुछ आंकड़े पूछ करके हम डालते हैं कंप्यूटर में। और एक महत्वपूर्ण बात हम उसमें डालते हैं कि आपका बजट क्या है एक एकड़ में खर्चा करने का। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। अगर मैं आज बोल दूं कि आपको एक एकड़ में सात पोटास, छः डीएपी, छः यूरिया साल भर में लगेगी, उदाहरण मैं देता हूं, मोटा मोटा ये आंकड़ा आता है केले की खेती में कि सात से आठ पोटास एक एकड़ में, छः डीएपी, छः यूरिया। इसके आगे पीछे का कैल्शियम नाइट्रेट, सल्फर, मैग्नीशियम ये अलग हो गया, बारह इकसठ जीरो ये अलग हो गया, बट एक मोटा मोटा इतना आता है। बट ये फिक्स्ड हर किसान के लिए नहीं है, क्योंकि आपके पास काली ज़मीन है, आपके पास पीली ज़मीन है, आपके पास पिछले साल मक्का लगा था, किसी के पास गेहूं लगा था पिछली फसल में, तो रेशो बदल जाएगा। दूसरा, किसी का बजट है कि मुझे एक एकड़ में पचास हज़ार तक का खाद चलाने की मेरी क्षमता है, किसी का बजट हो सकता है कि मैं अस्सी हज़ार तक का चला सकता हूँ, किसी का बजट हो सकता है मैं तीस हज़ार की ही मेरी क्षमता है। तो केले की या पपीता की खेती करें तो इसमें पहले से बजट निर्धारित कर लें कि मेरा पॉकेट क्या गवाही दे रहा है। ये फसलें ऐसी है कि आप ज़्यादा डालोगे तो भी ये खा लेगी, कम डालोगे तो भी मना नहीं करेगी, आएगी फसल। बट हम जब पौधा लगाते हैं या खेती की शुरुआत करते हैं तो हम बहुत उत्तेजित रहते हैं कि मुझे बहुत सारा पकाना है, कर्जा देना है, बेटी की शादी करना है, बच्चे को अच्छी स्कूल में डालना है, दिमाग मनस्थिति में है कि इस साल तो मैं केले से दस लाख कमा लूँगा। लगाते समय <laughs> लगाने के बाद जैसे ही तीन महीने बीतते हैं जेब खाली हो जाता है, फिर दो बोरी डीएपी लाने का पैसा रहता नहीं है, क्योंकि दूसरी फसल भी है।
काका के यहाँ शादी थी, वहाँ भी जाना है, बच्चे की फ़ीस भी भरना है, और वो केला रास्ता देखता है कि मेरे लिए खाद कब आएगा। <laughs> ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, इनको फ़सल लगाने के पहले हमें कबूल करना चाहिए कि स्थिति ऐसे बनती है। तो हमें उस फ़सल का बजट एक हमारी व्यवस्था के हिसाब से अलग करना है, और हमसे जो जुड़ते हैं उनको हम क्लियरली पूछते हैं कि आपका पॉकेट का बजट क्या गवाही दे रहा है, फिर उसमें कौतूहल मत करना। क्योंकि आपने अगर बोला कि मैं एक एकड़ में तीस हज़ार तक का खाद डाल सकता हूँ, तो N P K calcium magnesium sulphur का हम तीस हज़ार का वैसा रेशो सेट करेंगे कि एन कितना जाएगा, पी कितना जाएगा, के कितना जाएगा। अब जिसने बोला कि मेरा बजट पचास हज़ार का है, एक एकड़ में खर्चा कर सकता हूँ, तो ऑफिशियली तीस हज़ार वाले का और पचास हज़ार वाले का उत्पादन में फ़र्क आएगा, लेकिन एक जैसा रेशो सेट हुआ तो क्वालिटी में फ़र्क नहीं आएगा। हमें क्वालिटी एक जैसी बनानी है, वज़न हमारे बजट के हिसाब से कम ज़्यादा हो सकता है। इसलिए खाद कितना डालना है, इसके लिए आप पपीता या केले का खाद डालना हो तो एक तो मितेश जी है, नितेश जी जो आपको ऑफिस से कनेक्ट कर सकते हैं, इनका नंबर होगा आपके पास। दूसरा एक नंबर आप लिख सकते हो, डायरेक्ट ऑफिस में बात करके बैलेंस फर्टिगेशन सॉफ्टवेयर का शेड्यूल पूछ सकते हो। नंबर चाहो तो आप लिख लो, nine four two five seven, nine four two five seven three eight triple two. ये बी किसान का नंबर है, जो बी एफ एस संभालते हैं उनका नंबर है, nine four two five seven three eight triple two. अगर आप सिस्टम से जुड़कर खेती करोगे तो आपका सॉइल टेस्ट फ्री में करेंगे, आपको बैलेंस फर्टिगेशन का सॉफ्टवेयर फ्री में आएगा, बट आपको सिस्टम से जुड़े हुए रहना है और आपको खेती करने के, खेत की तैयारी का वीडियो, पौधा लगाने का वीडियो और हर पंद्रह दिन का एक दो मिनट का वीडियो भेजते रहना है, ताकि आपके खेत में हो क्या रहा है वहाँ ऑफिस वालों को पता रहे। और ऐसा कतई ज़रूरी नहीं है कि हर पंद्रह दिन में बलराम भाई या उसकी टीम आए, अगर आप वीडियो बना के भेज देंगे तो वो हमें दिख जाएगा। ये एक जुड़ने की प्रक्रिया है। इसी नंबर पर आपके खेत की तैयारी आपने करी तो दो मिनट का वीडियो बनाना है कि मैं बलराम किसान बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ मांडवी से हूँ, मेरे खेत की ये तैयारी है और इस तरीके से मैंने तैयारी करी, अब मैं इस तरीके से बेड बना रहा हूँ। तो वो वहाँ बैठे हुए देख लेंगे कि ये सही है या इसमें चेंज करना है। जिस दिन पौधा आया, आप हमसे लो या मार्केट से लो, तो पौधा ऐसा आया है, अब मैं इसको ये काम कर रहा हूँ, अगर उसमें बदलाव करना है तो वहाँ से बतला देंगे। पौधा लगाते समय का मैं इस तरीके से पौधा लगा रहा हूँ, तो ऐसे दो दो मिनट के वीडियो भेजना है, मतलब हम आपके खेत में आ गए। और एक फॉर्म भरा जाएगा जिसमें आपसे पूछेंगे खाद कितना डाल लोगे, पिछले साल क्या किया, ये बैलेंस फर्टिगेशन का फॉर्म है। तो आपको तीन सौ पैंसठ दिन का पौधे लगाने से पहले एक पर्चा आ जाएगा आपके मोबाइल पे, अब आप घर रहो, बाहर रहो, कुछ करो, एक महीने का डेटा आपके खेत में जो काम कर रहा है उसको पर्चा दे दिया, खेत में जाकर चिपका दिया, भाई ये काम कर, वन टू थ्री फोर, इसको काम हो जाए, निशान लगा। पौधा लगाकर क्या करना है, लगाने के सात दिन बाद क्या है, पंद्रह दिन बाद क्या है, इक्कीस दिन बाद क्या है। तो ये खाद का शेड्यूल है। यहाँ तक कोई प्रश्न है? सिंपल सा लिखित में आपके पास आएगा प्लांटेशन करने के पहले। मीटिंग खत्म होने के बाद ये मत पूछना कि डीएपी कितना डालना है, ये बताया नहीं। <laughs> इसलिए मैं बता रहा हूँ कि हर एक का शेड्यूल अलग अलग आएगा, उसके लिए ये नंबर है। पौधा लगाना कैसे है, तरीका क्या है और उसमें खाद कितना डलेगा, यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया। यहाँ तक में कोई प्रश्न है? आगे फ्रूट केयर।